राजस्थान की तेरह लोकसभा सीटों पर आज वोटिंग हो रही है। इस बार मतदान केंद्रों पर बेहतर व्यवस्था की गई है ताकि वोटिंग प्रतिशत को बढ़ाया जा सके। इसी बीच में डूंगरपुर बांसवाड़ा लोकसभा सीट से प्रत्याशियों की एक फोटो के साथ एक बैलेट पेपर वायरल हो रहा है। जानकारी के अनुसार 25 अप्रैल को एक सरकारी कर्मचारी का ये बैलेट पेपर वायरल हुआ, जिसमें Rajkumar Roat को वोट दिया बताया जा रहा है। बैलेट पेपर का नंबर ग्यारह तेईस उनहत्तर है, जो किसी सरकारी कर्मचारी का बताया जा रहा है। प्रत्याशी विशेष को वोट देने की अपील के साथ ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब इसकी शिकायत जिला निर्वाचन अधिकारी को पहुंच चुकी है। इस मामले में बांसवाड़ा कलेक्टर का कहना है कि ये मामला बांसवाड़ा का नहीं है, डूंगरपुर का है। सरकारी कार्मिक एमबीसी का जवान है। उनका कहना है कि इसकी जानकारी एसपी को दी गई है और इस पर उचित कार्रवाई जरूर होगी। आपको बता दें कि डूंगरपुर बांसवाड़ा सीट से बीजेपी की तरफ से mahendrajeet singh malviya मैदान में है और बीएपी की तरफ से Rajkumar Roat हैं। कांग्रेस का समर्थन रोत के साथ है। हालांकि कांग्रेस की सिंबल पर Arvind Damor भी चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन उन्हें पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में राजस्थान की तेरह लोकसभा सीटों पर वोटिंग सुबह सात बजे से ही शुरू हो चुकी है और शाम को छह बजे तक मतदान होगा। इनमें बाड़मेर, जोधपुर, जालौर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, कोटा, टोंक सवाई माधोपुर, अजमेर, पाली, उदयपुर, राजसमंद और झालावाड़ बारह सीट शामिल हैं। आम चुनाव के साथ ही बांसवाड़ा लोकसभा क्षेत्र में बागीदौरा विधानसभा सीट पर भी उपचुनाव हो रहा है। इन तेरह लोकसभा क्षेत्रों में अट्ठाईस हजार सात सौ अट्ठावन बूथ बनाए गए हैं, जहां दो करोड़ अस्सी लाख मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं और एक सौ बावन प्रत्याशियों के चुनावी भाग्य का फैसला वो करेंगे। पिछले दो लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौदह और उन्नीस में एक भी सीट नहीं जीत पाने वाली कांग्रेस इस बार भाजपा के गढ़ में सेंध लगाने की कोशिश में है। दूसरे चरण की तेरह सीटों में से छह हॉट सीट मानी जा रही हैं। इनमें बाड़मेर, जैसलमेर, जालोर, सिरोही, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, कोटा के साथ झालावाड़ बारह भी शामिल है। ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें The Fact India की Website और डाउनलोड करें The Fact India app.